नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का कोशिक जी टेक्निकल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि डिपलोमा के बाद आप सरकारी नौकरी के लिए कैसे आप इनकर सकते हो या डिपलोमा के बाद जो इस कॉलेज जो टॉप 10 कॉलेज है पूरी हि जाएगी तो मिल देखते हैं सारे इंपॉर्टेंट वीडियो में अच्छा इसके बाद जो भी आप डिफेंस में जाना चाहते हो तो उसमें क्या गया कैसे कैसे जा सकते हो एंड तक बने रहना तो दोस्तों यह है पॉलिटेक्निक कब और कहां से करनी है तो देखते हैं इं इस पॉलिटेक्निक बंगलोर गॉफर्मेंट ऑनते पॉलिटेक्निक पत्टना और तो गऊवर्मेंट पॉल्यैकं Oh यमना पॉलिटेक्निक एंजीनियरिंग यम्ना नगर गॉल्मेंट कव्सक्रण कोलल एच्यां आपके लिए कालिंग भूबनेश्ट पॉबनेश्र में अच्छा इसके बाद जो है बात करेंगे हम पॉलिटेक्निक के डिप्लोमा के बाद ग्रेजुएंट की बड़ती के बाद सीरी स्नौकरियां कौन कौन सी है जो प्लस में आती है तो पहली सबसे बड़ी है सबसे इंडिया लिमिटेट और ऐसी तेल एंप्लाकितिक केस निगम नेश्ट है यह डियाइडियो डियाइडियो बहुत अच्छा है सग्रक्षा आजम संदान और बिकास संग्टन भेल भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेट एंटी पीसी नेश्टनल थॉम्स पावर है विकास एजनसियां एनएस एसो राश्टियन नमुना सर्वेस संग्टन आईपी सी एल इंडियन पैट्रो पैट्रो कैमिकल लिमिटेट अगर आप पॉलिटेक्निक के निजी छीस चत्र्मेे केरियर बना चाहते है तो पॉलिटेक्निक डिपलोमा कोर्स कर लेना चाहिए क क्योंकि यह आप student के लिए best course थावित हो सकता है दोस्तों कि डिप्लोमा करने के बाद इन नौकरियों में आप कर सकते हो और दूसरी बात अगर आपने टॉप 10 इंडिया के चो कॉलेज मैंने अभी उपर बताए थे उससे अगर करते तो 100 परसन आपको अच्छी जूप मिलेगी और आपको सब जो पैकेज है वह भी आपको हाई रहेगा ठीक है ना तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में आप पजल चैनल पर पहली वार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो वीडियो को लाइक कर देना अपने सभी दोस्तों मसेरे कर देना धन्यवाद